तीसरा, बंगलुरु कोयम्बटूर औद्योगिक प्रदेश। बंगलुरु कर्नाटक की राजधानी है और कोयम्बटूर पड़ोसी राज्य तमिलनाडु का प्रमुख औद्योगिक केंद्र है। दोनों शहरों के बीच एक लंबी पट्टी में उद्योगों का विकास हुआ है। यह प्रदेश कपास का मुख्य उत्पादक क्षेत्र है। अतः यहाँ के आसपास के गांवों व शहरों में छोटे छोटे वस्त्र निर्माण केंद्र चलते रहे हैं। पूरे देश का 20 प्रतिशत धागा तमिलनाडु में बनता है और केवल कोयम्बटूर में सूती वस्त्र की इक्यानवे मिलें हैं। इस प्रकार इस औद्योगिक प्रदेश में सूती वस्त्र उद्योग की प्रधानता है। बंगलुरु कई कंपनियों के नाम से जाना जाता है। हिंदुस्तान वायुयान company H A L, Hindustan machine tools H M T, भारतीय दूरभाष लिमिटेड एच टी एल, भारतीय विद्युत उपकरण इन्फोसिस तथा विप्रो लिमिटेड। पिछले दो दशकों में बंगलुरु भारत के प्रमुख कंप्यूटर और सूचना उद्योगों के केंद्र के रूप में विकसित हुआ। इसके अलावा यहाँ बस की बॉडी, कांच के सामान, चीनी मिट्टी के बर्तन, सूती वस्त्र, रेल के डिब्बे बनाने के उद्योग हैं। इस औद्योगिक प्रदेश के चेन्नई क्षेत्र में पेट्रोलियम संयंत्र, सेलम में लोहा इस्पात व उर्वरक का कारखाना है। सूचना प्रौद्योगिकी। सूचना तकनीकी आज बहुत महत्वपूर्ण होती जा रही है। आज की वास्तविकता है कि कंपनी के काम 24 घंटे संचालित हो रहे हैं। यह कैसे? संयुक्त राज्य अमेरिका के न्यूयॉर्क और भारत के बंगलुरु की कुछ सॉफ्टवेयर कंपनियों ने समझौता किया है कि वे न्यूयॉर्क में दिन के समय ऑफिस में कंप्यूटर सॉफ्टवेयर पर काम करेंगे, तब भारत में रात होगी और अपने कार्य दिन की समाप्ति के बाद वे अपने काम के परिणाम बंगलुरु भेजेंगे। जब न्यूयॉर्क में रात होगी तो भारत के बंगलुरु में दिन होगा और उसी सॉफ्टवेयर पर भारत में आगे का काम हो रहा है। पूरे विश्व में इस तरह के शिफ्ट में काम करने के कई रास्ते हैं। इस प्रकार वे संवाद और कार्य साथ साथ करते हैं। यह इस प्रकार से है, मानो दोनों आजू बाजू के कार्यालयों में बैठे हुए हों। वर्तमान में यह उद्योग भूमंडलीय हो गया है। प्रौद्योगिकी, राजनीति, सामाजिक आर्थिक परिवर्तन के कारण ऐसा हुआ है। मुख्य कारक जो इस उद्योग की अवस्थिति को निर्धारित करते हैं, वे संसाधन उपलब्धता, लागत और अवसंरचना है। चौथा, गुजरात औद्योगिक प्रदेश। इस प्रदेश में दो प्रमुख शहर अहमदाबाद और बड़ोदरा स्थित हैं, इसलिए इसे अहमदाबाद और बड़ोदरा औद्योगिक प्रदेश भी कहा जाता है। इसके प्रमुख औद्योगिक केंद्र जामनगर, राजकोट, सूरत, बड़ोदरा, खेड़ा, आणंद, भरूच और गोधरा है।
अहमदाबाद में सूती वस्त्र की सर्वाधिक मिलें हैं। सूरत में हीरे की कटिंग, सोना चांदी के जेवर और वस्त्र के उद्योग विकसित हैं। आणंद में डेयरी उद्योग प्रमुख है। अहमदाबाद में इंजीनियरिंग सामान, इलेक्ट्रॉनिक्स, सॉफ्टवेयर, दवाइयाँ आदि के कारखाने हैं। पांचवा, छोटा नागपुर औद्योगिक प्रदेश। इस औद्योगिक प्रदेश का विस्तार पश्चिम बंगाल से लेकर दामोदर घाटी, सिंहभूमि एवं ओडिशा तक है। इसलिए इसे राउरकेला जमशेदपुर औद्योगिक प्रदेश के नाम से भी जाना जाता है। सिंहभूमि का क्षेत्र लौह अयस्क, तांबा, यूरेनियम, मैंगनीज आदि के लिए तो दामोदर घाटी कोयला के लिए जानी जाती है। यही कारण है कि इस क्षेत्र में लौह इस्पात उद्योग का विकास जमशेदपुर, बोकारो, दुर्गापुर, राउरकेला, बर्नपुर में हुआ है। इस क्षेत्र में भारी इंजीनियरिंग उद्योग रांची में, उर्वरक उद्योग सिंदरी में, सीमेंट कारखाना डालमिया नगर व जपला में स्थित है। छठवां, विशाखापट्टनम गुंटूर औद्योगिक प्रदेश। यह औद्योगिक प्रदेश विशाखापट्टनम ज़िले से लेकर प्रकाशम ज़िले तक स्थित है। इस प्रदेश में इस प्रदेश के विकसित होने का कारण विशाखापट्टनम तथा मछलीपट्टनम के बंदरगाह हैं। गोदावरी घाटी में पेट्रोलियम पदार्थ व कोयला मिलते हैं और इस कारण यहाँ लौह इस्पात कारखाना स्थापित किया गया है। विशाखापट्टनम में हिंदुस्तान शिपयार्ड लिमिटेड की स्थापना की गई है, जहाँ पोत बनते हैं। इस प्रदेश में चीनी उद्योग, वस्त्र उद्योग, जूट उद्योग, कागज़ उद्योग, उर्वरक उद्योग, इंजीनियरिंग उद्योग विकसित हुए हैं। विशाखापट्टनम, विजयवाड़ा, विजयनगर, राजामुंदरी, गुंटूर, एलूर आदि औद्योगिक केंद्र हैं। सातवां, गुड़गांव, दिल्ली, मेरठ औद्योगिक प्रदेश। दिल्ली के आसपास के शहरों गुड़गांव, फरीदाबाद, मोदीनगर, मेरठ, अंबाला, मथुरा, सहारनपुर, नोएडा, कुरुक्षेत्र, करनाल, पानीपत आदि तक इस प्रदेश का विस्तार है। यह प्रदेश खनिज स्रोतों से काफ़ी दूर है। अतः इलेक्ट्रॉनिक्स, मोबाइल, खेल के सामान, बिजली के सामान, होजियरी, ट्रैक्टर, साइकिल, कृषि उपकरण, आगरा औद्योगिक क्षेत्र में कांच और चमड़े के उद्योग, मथुरा में तेल परिष्करण उद्योग, फरीदाबाद में इंजीनियरिंग उद्योग, सहारनपुर में कागज़ उद्योग का विकास हुआ है। गुड़गांव में प्रमुख उद्योग ऑटोमोबाइल, वस्त्र निर्माण, इलेक्ट्रॉनिक सामान, बीपीओ बिज़नेस प्रोसेस आउटसोर्सिंग के हैं। आठवां, कोल्लम तिरुवनंतपुरम औद्योगिक प्रदेश। यह औद्योगिक प्रदेश केरल के छोर पर स्थित है। इसका विस्तार तिरुवनंतपुरम, कोल्लम, अलप्पुझा, एर्नाकुलम तथा चित्तूर जिलों में है। यह प्रदेश देश के खनिज प्रदेशों से काफ़ी दूर स्थित है। अतः इन क्षेत्रों में कृषि उत्पादों के आधार पर उद्योगों का विकास हुआ है। इन उद्योगों के अतिरिक्त सूती वस्त्र उद्योग, चीनी उद्योग, रबड़ उद्योग, कागज़ उद्योग, मछली आधारित उद्योग, नारियल रेशे के उत्पादों से संबंधित उद्योग, सीमेंट उद्योग और तेल परिष्करण उद्योग इन प्रदेशों में है।